साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel big जोश में। साथियों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। तो साथियों, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं कृषि विज्ञान के उन सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जो कि आने वाली परीक्षाओं जैसे कि AGTA, Bihar coordinator, FCI इत्यादि परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि दिए गए सभी क्वेश्चंस एग्जाम ओरिएंटेड और सेलेक्टिव हैं। तो आइए देखते हैं। जैसे पहला प्रश्न है, अंतःसंरयन से प्राप्त कुल उपज के बराबर मुख्य फसल की उपज प्राप्त करने के लिए आवश्यक भूमि क्षेत्र को कहते हैं। जो अंतःसंरयन से प्राप्त कुल उपज के बराबर मुख्य फसल की उपज प्राप्त करने के लिए आवश्यक जो भूमि क्षेत्र होता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं लैंड इक्विवेलेंट रेशियो, क्षेत्र तुल्यांक अनुपात। क्या कहते हैं? क्षेत्र तुल्यांक अनुपात, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन जौ की भूसी रहित प्रजाति है? Most important question, double star mark कर लीजिएगा। बहुत बार एग्जाम में पूछा चुका है कि कौन जो है कि जौ की भूसी रहित प्रजाति है। तो याद रखिएगा करण अट्ठारह, करण अठारह जो है कि जौ की भूसी रहित प्रजाति है। और इसके बारे में डिटेल में समझिएगा कि जौ परियाजना करनाल से विकसित की गई है। कहाँ से विकसित की गई है? परियाजना करनाल से विकसित की गई है तथा छिलका रहित है। इसका पौधा बौना होता है। इसका जो भी पौधा होता है वो ज़्यादा टाल नहीं होता है, बौना ही होता है। और फसल जो है कि एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस दिनों में पककर तैयार हो जाता है। तो इसका ड्यूरेशन भी याद रखिएगा कि फसल जो है कि एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस दिनों में पककर तैयार हो जाती है। और इस पर रतुआ रोग का कम प्रभाव होता है। इस पर रतुआ रोग का प्रभाव बहुत कम होता है। अगर उपज की बात करें तो इसका उपज होता है चालीस से पचास कुंटल प्रति हेक्टेयर। कितना? चालीस से पचास कुंटल प्रति हेक्टेयर। जिसमें से मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जौ की भूसी रहित प्रजाति करण अट्ठारह है। तो इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजांकुरण का परीक्षण किया जाता है। बीजांकुरण का परीक्षण किसके द्वारा किया जाता है? तो क्लोराइड से। किसके द्वारा? क्लोराइड से किया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊसर भूमि में रोपाई हेतु धान के पौधे की अनुशंसित उम्र है। ऊसर भूमि में रोपाई हेतु धान के पौधे की अनुशंसित उम्र क्या है? तो याद रखिएगा, ऊसर भूमि में जब पौधे को पैंतालीस दिन हो जाते हैं उसके बाद इसकी रोपाई की जाती है। इसलिए हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, चालीस से पैंतालीस दिन। जबकि उपजाऊ भूमि में पच्चीस दिन के पौधे का रोपण करना चाहिए। जो उपजाऊ भूमि होती है उसमें पच्चीस दिन पे जो है कि पौधे का रोपण कर देनी चाहिए। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऊसर भूमि में रोपाई हेतु धान के पौधे की अनुशंसित उम्र पैंतालीस दिन होता है और जो कि उपजाऊ भूमि में धान की अनुशंसित उम्र पच्चीस दिन होती है। तो याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेग हीमोग्लोबिन एक लाल रंग का पादप वर्णक है, यह पाया जाता है। जो लेग हीमोग्लोबिन एक लाल रंग का पादप वर्णक है वह किसमें पाया जाता है? तो याद रखिएगा दलहनी पौधों की जड़ों की गांठ में। किसमें? दलहनी पौधों की जड़ों की गांठों में पाया जाता है लेग हीमोग्लोबिन। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की सुजाता प्रजाति निम्नांकित में से किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा कपास की जो सुजाता प्रजाति है वो गॉसिपियम बारबाडेंस से संबंधित है। किससे? गॉसिपियम बारबाडेंस से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अवरोधी एक उकठा अवरोधक उन्नत प्रजाति है। अवरोधी जो है कि एक किस्म है, एक किस्म है उकठा अवरोधक का। यह किसका उन्नत किस्म है? तो याद रखिएगा अवरोधी जो है कि चने का उन्नत किस्म है। अवरोधी जो कि चने की उकठा अवरोधक के प्रति उन्नत प्रजाति है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार के एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिगरेट तंबाकू के जलने की गुणवत्ता में सुधार होता है। जो सिगरेट तंबाकू के जलने की गुणवत्ता में सुधार होता है वो किसके द्वारा होता है? तो याद रखिएगा पोटेशियम के प्रयोग से। पोटेशियम सल्फेट के प्रयोग से जो है कि सिगरेट तंबाकू के जलने में गुणवत्ता में जो कि सुधार आती है। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्सरी उगाने की डायपोक विधि संबंधित है। नर्सरी उगाने की जो डायपोक विधि होती है वो किस फसल से संबंधित है? तो याद रखिएगा धान से संबंधित है। किससे संबंधित है? धान से संबंधित है। आइए डायपोक विधि के बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं। तो बात करें डायपोक विधि से धान की नर्सरी तैयार करने का प्रचलन भारत में आंध्र प्रदेश में सबसे अधिक है। आंध्र प्रदेश में सबसे अधिक है। इस विधि में पौधे को बिना मृदा के उगाते हैं। पौधे 10 से 15 दिन में रोपाई के लिए तैयार हो जाते हैं। तो याद रखिएगा कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि डेपोक विधि से पौधे कितने दिन में रोपाई के लिए तैयार हो जाते हैं? तो 10 से 15 दिन में तैयार हो जाते हैं। और एक पॉइंट और नोट कर लीजिएगा, इस विधि का विकास फिलीपींस में किया गया है। तो याद रखिएगा ये भी कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा चुका है, डायपोक विधि का विकास किस देश में हुआ है? तो याद रखिएगा डायपोक विधि का विकास जो है कि फिलीपींस में हुआ है। तो ये सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतवर्ष में फसल उत्पादन के लिए उपलब्ध कुल भूमि क्षेत्र है। भारतवर्ष में फसल उत्पादन के लिए उपलब्ध कुल भूमि का क्षेत्रफल कितना है? तो याद रखिएगा एक सौ बयालीस मिलियन हेक्टेयर। भारतवर्ष में फसल उत्पादन के लिए उपलब्ध कुल भूमि का क्षेत्र है एक सौ बयालीस मिलियन हेक्टेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलंब से बोए गए गेहूं के लिए संतुति स्थापन गहराई होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा कि विलंब से बोए गए गेहूं के लिए संतुति स्थापन गहराई कितनी होती है? सामान्य गेहूं से उथली गहराई पर। कितनी? सामान्य गेहूं से उथली गहराई पर, यानी कि जो समय से गेहूं बोया जाता है उसकी गहराई होती है पाँच सेंटीमीटर। तो जो सामान्य गेहूं से उथली गहराई होगी वो सामान्य गेहूं से थोड़ा ऊपर होगी, यानी कि चार सेंटीमीटर। तो याद रखिएगा, सामान्य गेहूं से उथली गहराई पर विलंब से बोए गए गेहूं के लिए संतुति स्थापन गहराई होती है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान में कल्ले निकलते समय फिजियोलॉजिकली सबसे अधिक सक्रिय होती हैं। जब धान में कल्ले निकलती हैं उस समय फिजियोलॉजिकली सबसे अधिक सक्रिय क्या होती हैं? तो याद रखिएगा, सबसे ऊपर की पत्ती जो है कि फिजियोलॉजिकली सबसे अधिक सक्रिय होती हैं, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्वरकों में नाइट्रोजन की मात्रा प्रतिशत में एक मानकर अन्य तत्वों की अनुपातिक मात्रा को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? याद रखिएगा, उर्वरक ग्रेड, फर्टिलाइजर ग्रेड कहते हैं। उर्वरकों में नाइट्रोजन की मात्रा प्रतिशत में एक मानकर अन्य तत्वों की अनुपातिक मात्रा को जो कि उर्वरक ग्रेड कहते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फसलों द्वारा उपभोग की गई जल की मात्रा तथा खेत में दी गई जल की मात्रा के अनुपात को कहते हैं। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि फसलों द्वारा उपभोग की गई जल की मात्रा तथा खेत में दी गई जल की मात्रा के अनुपात को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा, क्षेत्र सिंचाई क्षमता कहते हैं। क्या कहते हैं? फील्ड इरिगेशन इफिशियंसी, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काली सरसों जिसे स्थानीय रूप में बनारसी राई कहते हैं, स्थानीय रूप में बनारसी राई कहते हैं, किस समूह की है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो काली सरसों है जिसे स्थानीय रूप में बनारसी राई कहते हैं वो किस समूह की है? तो याद रखिएगा, ब्रेसिका नाइग्रा। किस समूह की है? ब्रेसिका नाइग्रा समूह की है। ब्रेसिका जुन्सिया जो है कि राई का बॉटनिकल नेम है। किसका? सिर्फ राई का। और काली सरसों का जिसको स्थानीय रूप में बनारसी राई कहते हैं वो किस समूह का है? ब्रेसिका नाइग्रा, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, योजना आयोग द्वारा नौवीं पंचवर्षीय योजना काल में कृषि उत्पादन की वार्षिक वृद्धि दर कितनी निर्धारित की गई है? तो कितनी निर्धारित की गई है? याद रखिएगा पाँच प्रतिशत। कितनी? पाँच प्रतिशत। और देखिए योजना आयोग से संबंधित एक क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में पूछेगा जिसमें ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतवर्ष में इस समय सस्य गहनता कितनी है? भारतवर्ष में वर्तमान समय में सस्य गहनता कितनी है? तो याद रखिएगा एक सौ छत्तीस परसेंट है। कितनी है? एक सौ छत्तीस परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्के में संतुष्ट खरपतवार नाशी है। मक्के के लिए जो फेवरेट खरपतवार नाशी है वो कौन सी है? पेंडी मेथालिन। कौन सी है? पेंडी मेथालिन, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगल सुपर फास्फेट में चूने की मात्रा होती है। सिंगल सुपर फास्फेट में चूने की मात्रा कितनी होती है? तो याद रखिएगा पंद्रह से बीस प्रतिशत होती है। सिंगल सुपर फास्फेट में चूने की मात्रा पंद्रह से बीस परसेंट होती है। और यदि सिंगल सुपर फास्फेट में सल्फर की मात्रा पूछे तो याद रखिएगा सोलह प्रतिशत होती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दोनों को नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूल गोभी में विपटेल किस तत्व की कमी का लक्षण है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फूल गोभी में विपटेल किस तत्व की कमी का लक्षण है? तो याद रखिएगा मॉलिब्डेनम तत्व की कमी का लक्षण है फूल गोभी में विपटेल। बात करें नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन की कमी से जो कि फूलगोभी में बटनिंग रोग भी हो जाती है और नाइट्रोजन की अधिकता से फूलगोभी में होलो स्टेम रोग भी हो जाता है। तो इन तीनों पॉइंट्स को याद रखिएगा, आप सभी के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा कणों पर नमी के आकर्षण को जाना जाता है। जो मृदा के कणों पर नमी के आकर्षण होते हैं उसे जो कि आसंजन के नाम से जाना जाता है। किसे जाना जाता है? आसंजन के नाम से जाना जाता है। फास्फोजिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? बात करें फास्फोजिप्सम के रासायनिक सूत्र की, तो याद रखिएगा फास्फोजिप्सम का रासायनिक सूत्र है C S O four dot two H two O. क्या है? C S O four dot two H two O, जो कि क्षारीय मृदाओं के सुधारक के रूप में भी काम आता है। यहाँ आपको कुल तीन प्रश्न याद हो जाते हैं। पहला, फास्फोजिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या है? C S O four dot two H two O. दूसरा प्रश्न क्या है जो कि क्षारीय मृदाओं के सुधार में काम आता है? फास्फोजिप्सम। और यही आपसे पूछा था एग्जाम में क्वेश्चन कि अम्लीय मृदाओं के सुधार के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो याद रखिएगा अम्लीय मृदाओं के सुधार के लिए चूना का प्रयोग किया जाता है। ये तीनों पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा जीवाणु फास्फोरस घोलक है? इंपॉर्टेंट है कि निम्नांकित में से कौन सा जीवाणु फास्फोरस घोलक है। तो याद रखिएगा सूडोमोनास स्ट्राटा। सूडोमोनास स्ट्राटा जो है कि फास्फोरस घोलक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन कैल्शियम तथा बोरान के संबंध में सत्य है? इन चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा जो है कि कैल्शियम तथा बोरान के संबंध में सत्य है। तो याद रखिएगा मृदा में कम चल, लेस मोबाइल इन सॉइल, जो बोरान और कैल्शियम होते हैं वो मृदा में कम चलायमान होते हैं, इसलिए राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनवर्स उत्पादन नाइट्रोजन नियम किसने प्रस्तावित किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा चुका है कि इनवर्स उत्पादन नाइट्रोजन नियम किसने प्रस्तावित किया था। तो याद रखिएगा किसने प्रस्तावित किया था? विलकॉक्स ने। किसने? विलकॉक्स ने सन उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस सिद्धांत का क्या नाम है जिसके अनुसार यदि पौधे को एक आवश्यक तत्व को छोड़कर अन्य सभी तत्व प्रचुर मात्रा में उपलब्ध कराए जाए तो उनकी वृद्धि उस तत्व की मात्रा के अनुपात में होती है जो सीमित मात्रा में दिए गए हों। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी होता है जिसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, घटते उत्पादन का मिचलिक नियम, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मृदा में कार्बनिक पदार्थ डाला जाता है तब, जब मृदा में कार्बनिक पदार्थ डाला जाता है तब क्या होता है? तब स्थूल घनत्व घट जाती है। क्या होता है? जब मृदा में कार्बनिक पदार्थ डाला जाता है तब स्थूल घनत्व घट जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा में यूरिया अपघटन से मिलता है। मृदा में यूरिया अपघटन से क्या मिलता है? अमोनियम कार्बोनेट मिलता है। क्या मिलता है? अमोनियम कार्बोनेट मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉप लॉगिंग एक तरीका है। क्रॉप लॉगिंग कौन सा तरीका है? तो याद रखिएगा पादप विश्लेषण जिससे फसल की पोषक तत्वों की आवश्यकता ज्ञात हो। क्रॉप लॉगिंग का एक तरीका है कि पादप विश्लेषण जिससे फसल की पोषक तत्वों की आवश्यकता ज्ञात हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वातावरण की तुलना में मृदा वायु में अधिकता होती है। वातावरण की तुलना में मृदा वायु में किसकी अधिकता होती है? तो याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कार्बन डाइऑक्साइड की। वातावरण की तुलना में मृदा वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता होती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। तो साथियों ये रहे आपकी कृषि विज्ञान के वे सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आप सभी के आने वाली परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा, और वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।